नमस्कार दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है दोस्तों ये वीडियो है अक्टूबर 2022 करेंट अफेर्स की चलिए स्टार्ट करते हैं पहला कोश्चन है भारत के पहले मद्दाता स्याम सरन नेगी का निधन हो गया है ये हिमाचल परदेश के रहने वाले नेक्स्ट है इस्राइल के प्रधनमंत्री बने हैं बेंजामिन नेत्यानू नेक्स्ट कोश्चन है न्यू जिम कारबेट पार्क न्यू जिम कारबेट नेशनल पार्क कहां बनेगा यूपी में बनेगा यूपी में जिम कारबेट का जो पाल्ट यूपी में था उससे जिम कारबट कहा है उत्तराखंड में नेक्स्ट है बाइजूस के ब्रांड ना मेजडर बने हैं लियोन मेसी फुटबालर है नेक्स्ट है सायद मुस्ताफ अली ट्राफी जीती है मुंबाई ने इंपॉर्डन कोश्चन है रणजी ट्राफी 2022 पहली बार जीती है मद्ध प्रदेश ने और सायद मुस्ताफ अली ट्राफी भी क्रिकेट सम्मंदित है ये मुंबाई नेक्स्ट है इस्कूली छात्रों के लिए प्रते दिन 10 मिनट का योग अनिवार किया है करनाटक ने करनाटक ने इस्कूली छात्रों के लिए प्रत दिन 10 मिनट का योग अनिवार किया है नेक्स्ट है सोने की एक समान कीमत लागू करने वाला पहला राज्जी बन गया है केरल नेक्स्ट फुसकर मेला मनाय जाता है रायस्थान में इसमें उठ दोड प्रतियोगिता होती है नेक्स्ट है इस्रों और जापान की जाक्सा और भारत की इस्रों ये दोनों मिलके चांद के अंधेरे वाले हिस्से पर साथ में सर्च करेंगे ढूनेंगे चांद के अंधेरे वाले हिस्से भे साथ में अभियान चलाएंगे इस रो जो कि भारत के अंत्र एजन्सी है जापान की जक्सा है नेक्स्ट है मतुरा ब्रंदावन को सुद्ध सुन्य कार्बन उत्व सर्जन न्यूटल टूरिस्ट डिस्टिंशन बनाये जाएगा 2021 तक उत्तर प्र्देश के मतुरा बंदावन को 2021 तक सुन्य सुद्ध कार्बन उत्व सर्जन न्यूटल परेटन इस्थल बनाये जाएगा 2021 तक तीसरे खेलों इंडिया युनिवर्स्टि गेम 2023 में उत्तर प्रदेश के 4 सहरों में होगे तीसरे खेलो इंडिया युद्धिवटी गेम 2023 उत्र पृदेश केilateral सहरों में होगे लखनाओ है इस तरह चार सहरों में होगे और अगर है बात कलने हैं कि पहला खेलो इंडिया युद्धिवटी गेम कहा हुआ था तो ओडिसा में हुआ था second कनाटक में हुआ था अत्तर प्रदेश में होगा next है ICC ODI 2023 कहां होगा भारत में होगा HQ whoever cup कहां खेला जाएगा तो ये रावल के ला उरिसा में खेला जाएगा G20 2030 कहां होगा भारत में जम्मू कसमीर में होगा 2022 कहां होगा समरकंद में हुई थी नेक्स्ट है महिला विस मुक्य बाजी 2023 नई दिल्ली में होगा और द्रश्ट बाजितों के लिए T20 मैच जो है भारत में होगा और उसके ब्राणा मैच्टे बनने हैं यूरास सेंग नेक्स्ट है अंतराष्टी तेली मेडिसीन सम्मेलन अंतराष्टी तेली मेडिसीन सम्मेलन कोची केरल में होगा नेक्स है 37 राष्टी खेल 2023 कहां पर होका गुवा में होगा और 36 कहां हुआ था हो चुका है गुजरात में हो चुका है 2022 36 राष्टी खेल कहां हुआ है गुजरात में हो चुका है 2022 मोदी ने उद्गाटन किया था समापन हमारे उपराष्टपत जगदी धंकर ने किया था इसमें कौन से टीम पहले इस्थान पे आई है तो सर्विसेज सर्विसेज टॉप पे है सेकंड इस्थान पे महाराष्ट्रा दुनिया की सबसे बड़ा सपारी पार कहा बनने जा रहा हरियानम बनने जा रहा है अब सेकंड इस्थान पे UAE हो जाएगा तो ये लखनों में बनेगा ये सिंगापुर की तरजबे बनना है दुनिया में एक मात्र नाइट सपारी पार्क सिंगापूर फे आप सेकेंड ये बनना भारत में लगनों में नेक्स है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2022 में भारत 40 पर है ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स नवाचार सुचकांग में भारत की 40 पर पहले स्थान पर सुट्जर लेंड है और इसको जारी कौन करता है विस्ट बौधिक संपर्दा संग्ठन जारी करता है जिसका मुख्यले जेनिवा में है आप रेसन गरून इस्टार्ट किया है CBAI ने ड्रग नेटर्रक को खतम करना है इसका उत्धेस है लता मंगेशकर पुरुषकार तीनोओं को दिया गया है दोजार एकिस का दिया गया है कुमार सानों को 2020 का आनन्द मिलिंद को दिया गया है 2019 का सैलेंद सिंग को दिया गया है यह तीनों साथ में दिये गया है लेकिन अब इसको 2019 में नहीं थे किसी को नहीं दिया गया था तो 2019 का दिया गया है सैलेंद सिंग को 20 का दिया गया है अनंद मिलिंद को 21 का दिया गया है कुमार सानों को इटली की पहली महिला प्रधन मंतरी बनी है Georgia Meloni Georgia Meloni इटले की पहली महिला प्रधन मंतरी है रूस ने चार युक्रेणी छेत्रों का बिले कर लिया है कौन-कौन से चार सहर है युक्रेण के लुहांस्क, डोनेस्क, मारियोपोल और मेरिटोपोल और खेरसान इन सहरों को इसने अपने में मिला लिया है चार राज्यों को मिला लिया है लुहांस्क, डोनेस्क, जपोरीजिया जपोरीजिया जो है मारियोपोल और मेरिटोपोल और मेरिटोपोल यह जपोरीजिया में आत ऐसृटजा में क्रीमिया को इसने पहले ही ले लिया था, तो यह means location, यह थर रूस है, यह यूक्रेयन है, काला सागर है, क्रीमिया है, क्रीमिया है, noon 2014 पे ही इसने कल लिया था कबजा, आप हिसने लुहांस्क, डोनेस्क, जपूरीजिया और खेरसान को कब्जे में ले लिया है नेक्स्ट है त्रिपक्षी पंडूबी रोधी अभ्यास होगा यूएस, दक्षिड कोरिया, जापान के बीच में होगा नेक्स्ट है छठे इंडिया मोबाइल कांग्रेस का उद्गाटन मोधी ने किया है बहुत इंपर्णन कोश्चन है नई दिल्ली के प्रगति मैदान से मोधी ने यहां से 5G लांच किया है भारत में छटे इंडिया मोबाइल कांग्रेस प्रगति मैदान नई दिल्ले से एक अक्टूबर से चार अक्टूबर के बीच में हुआ मोदी नहीं यहां से 5G लांच किया है एल्टेल और जियो जो है भारत में 5G लांच कर चुके हैं भारत के सुरवाती चड़ में 13 सहरों में इची लांच की गए 5G नेक्ट है रेपो रेट इसमें चल लाई है 5.90 नेक्ट कोशन देखते हैं अगला कोशन है इयान तुफान आया है क्यूबा में क्यूबा में आया है इयान तुफान हुन्रो की अंडर 14 रिच लिष्ट में पहले स्थान पर है निखिल कामत की कमपनी है जी रोधा सेकेंड स्थान पर आते हैं भाविस अगरवाल इनकी कमपनी है होला नेक्ट है लता सुरगाथा का अंग्रेजी में अनुबाद किया है इरा पांडे इरा पांडे ने इसका अंग्रेजी में अनुबाद किया है लता सुरगाथा का इसको हिंदी में लिखा था यतीस मिस्रा ने नेक्ट है यूएन का गेम चेंजर अवार्ड दिया गया है स्रश्टी बक्सी को स्रश्टी बक्सी को UN का Game Changer Award दिया गया है ये देता है UNSDG United National Sustainable Development Goal ये जो है UN का Game Changer Award देता है किसको दिया गया है? स्रश्टी बक्सी को दिया गया है सब निष्टा आया प्लांच किया है हिमाचिल प्रदेश ने चटी बार सबसे स्वक्ष सहर बना है इंदौर चटी बार लगातार सबसे स्वक्ष सहर बना है इंदौर सिकेंड स्तान पर है सूरत और सबसे स्वक्ष राज की बात की जाए तो वो है मदप्रदेश Next is CRPF के Head बने है सुजात लाल थाुसिन और ITBP के head है अनीज दयाल सिंग भारत और अर्मीने के बीच में 2000 करोन रुपए के रच्छा समझोते पर डील हुई है नेक्स्ट है आसरा पिंसर ने उजने इस्टार्ड किये तेलंगाना सरकार ने FIBA महिला बास्केट बाल विसकप 2022 जीता है USA आप Optimus Optimus नामक humanoid robot का एक prototype प्रतरसित किया है एलेन मस्क ने ये same-to-sam human की तरह दिखेगा Optimus जैसे robot में वही था Optimus नामक humanoid robot का एक prototype प्रतरसित किया है एलेन मस्क ने टेसला के मालिक है नेक्स्ट है Gail के head है संदीब कुमार गुपता नेक्स्ट है देश का पहला पूर्ण साक्छर्टा वाला क्राम बन गया है पुल्लम पारा केरल का पुल्लम पारा गाउं देश का पूर्ण डिज्टल साक्छर्टा वाला पहला ग्राम पंचायद बना है पुल्लम पारा केरल का पंद्रवे राष्टपत बनी है दुरपती मुर्म, इनका पहला दवरा था गुजरात के एहमदाबाद में, वहां से इनों ने महिला उदमियों के लिए हर स्टार्ट प्रेटफर्म लांच किया है, पहला दवरा था दुरपती मुर्म का एहमदाबाद सस्त्रा रामा पुरुषकार 2022 की दिया गिया है यून किंग टैक को संयुक्त राष्ट स्रानार्थी पुरुषकार दिया गिया है एंजला मारकल ये जर्मनी की चांसलर रह चुकी है सयुक्त राश रानार्थी पुरुषकार्थ किसी दिया गया है एंजला मारकल को दुनिया में सबसे ज़्यादा चीनी के उत्पादक और उभोगता देश है भारत भारत सबसे ज़्यादा दुनिया में चीनी का उत्पादन भी करता है उभोग भी करता है निर्यात के मामले में सेकंड इस्थान पर है आत्म निर्भर योजने श्टार्ट की है कुजरात सरकार ने भारत निर्वाचन आयोग ने अपना राष्टी आइकन घोसित किया है पंकस तिरपाठी ये हीरो हैं बिहार करेने वाले निर्वाचन आयोग ने किसी अपना राष्टी आइकन घोसित किया है पंकस तिरपाठी को नेक्स्ट है भारती परेटन सांक की रिपोर्ट 2022 के अनुसार सबसे ज़्यादा बिदेशी परेटन कहां जाते हैं वो जाते हैं मामल लेपूरम तमिलनाडो में सेकंड इस्थान पर जाते हैं देखने के लिए ताज महल को लेकिन अकर भारती पूछें कि सबसे अदा भारती परेटन कहां जाते हैं वो जाते हैं ताज महल देखने हैं प्रतेक जिले में 75 अमरस सरोबर इस्थापित करने वाला पहला केंसासित बन गया है जम्मू कस्मीर ने अपने प्रतेक जिले में 75 अमरस रोवर इस्तापित किया है तो यह पहला केंस्ता से प्रदेश बन गया है और यहां के उपराजपाल है मनुस सिंहा नेस्ट है अपनी पहली महिला प्यसी बटालियन का गठन किया है यूपी ने तीन प्यसी महिला बटालियन का गठन किया है यूपी ने नाम है उनके पहली है रानी अवंती लोधी रानी अवंती बाई लोधी सेकेंड है उदय देवी थर्ड है जलकारी बाई यह तीन महिला प प्यस्थी बटालियन खोली गई हैं उत्तर प्रदेस में नाम है रानी अवंती बाई लोधी उदय देवी जलकारी बाई ये कहां-कहां खोली जाएंगे बंदायू लखनो गोरगपुर में महिला प्यस्थी बटालियन खोला जाएगा जिसका जिक्र बजट में किया गया था अगर आपने बजट की वीडियो नहीं देखी है तो इसको जाके देखलेंगे निक्स्थ है ई यू ने यूनियुर्सल चारजर नियंग लागू किया है दो हुजार चौबिस के लिएं तक इसको लागू कर देगा यू यू इसने यूरोपियन यूनियन ने गया है 12-24 के अंत तक यह हो जाएगा तो इस तब में क्या होगा समय टायप C टायप का चाजर रहेगा नेक्ट है पेथिया नामक नई मचली प्रयात की खोज़ी गई है नागालेंड नेक्ट है पी यम गतिसक्ति पोर्टल लांच किया गया है गुजरात में अपनी योजिना अपनी सरकार आपके द्वार ये लांच किया गया है धनबाद जहार खंड से निएक्ति नमूना 25 प्रणाली डेटा दोज़ेट 20 के अनूसार भारत में दस वर्सों में प्रज्यंदर में कितने प्रतित की कमी आई है एक हजार महिला में कितने बच्चे जर्मिक लेते हैं तो उस साब से दस वर्सों में परिजन दर में सबसे अधा कमी आई है 20% की कमी आई है भारत में और जम्मु कस्मीन में सबसे अधा गिरावाट देखी गई है 29.2% नेक्ट है अंतराष्टी सौर गडबंधन की पांचमी सभा कहां आयुजित की जाएगी तो नई दिल्ली में हो जाएगी अंतराष्टी सौर गडबंधन की स्थापना 2015 में हो थी गुर्ण गाओं में हैड़कॉटर है और इसकी पांचमी सभा नई दिल्ली में होगी 9 October को मनाते हैं 20 dark divas 9 October को मनाते हैं 20 dark divas theme है post for planet next है भारत का पहला 24 into 7 सौर औरजा संचालिद गाउं बना है मोडेरा गाउं गुजरात का मोडेरा गाउं ये जो है भारत का पहला 24 into 7 सौर औरजा संचालिद गाउं बन गया है Monterra Stadium सुना होगा आपने तो ये मोडेरा गाउं है गुजरात का next है सीपरी रिपोर्ट के अनुसार आत्म निर्भर रक्षाउत पादन में भारत चौथे स्थान पर है और पहले स्थान पर है चीन सीपरी ही जारी करती है ये हत्याखरों का सबस्यद आयात करता है भारत और सबस्यद निर्यात करता है अमेरिका next है मुलाहिम सिंह यादो समाजवादी पालřटी के स्था पक मुलाहिम सिंह यादो का निधन हो गया है तीन दिन का राज्की सोग घोसित किया गया था ये तीन बार उत्झर प्रदेस के मुख मंत्री रह चुके है» और दो बार केंदे के मंत्री रह चुके हैं ये पूर्व रच्छा मंत्री भी रह चुके हैं next कलब फुटपल में 700 गोल दाग का रितिहास रचा है क्रिश्टियानो रोनाल्डो ने पुर्टगाल के रहने वाले हैं बाल बिवा सबसे अदा होते हैं जारखंड में सेकंड इस्तान पे पश्यमंगाल में बाल बिवा सबसे अदा जारखंड में होते हैं और सेकंड इस्तान पे पश्यमंगाल में होते हैं एक भी साधी 18 वर्ड से नीच नहीं होती, किस राज में, केरल में, केरल में एक भी साधी 18 वर्ड के नीच नहीं होती, ISS, International Space Station की कमांड सम्बानने वाली पहली European महिला बनी है, सामन्था क्रिष्टो 480 सामन्था क्रिष्टो 480 इटली की रहने वाली है सामन्था क्रिष्टो 480 इटली की पहली महिला अंत्रिक्ष यात्री थी और ये अब बन गई है ISS की कमाद सम्हालने वाली पहली यूरोपी महिला बन गई है सामन्था क्रिष्टो 480 तो यह ISS है जो ISS है 1998 में कई देशों के सयोग से बना गया था 2021 में नासा इसे प्रसांद महासागर में गिरा देगा टाइम इसका पूरा हो जाएगा नेक्स्ट हिम कायड योजना जो कि किसानों की सिचाय सम्मान दित है हिमाचल प्रदेश ने स्टार्ट की है 2023 में 37 राष्ट खेल गुवा में होगा और 2022 में 36 राष्ट खेल गुजरात में हो चुका है गुजरात के सूरत में हुआ था उदगाटन मोदी ने किया समापन जगदीब धनकन ने किया और पहले नमबर पे आई थी 650 क्रोंड की लागत से बन नहीं है उज्जाइन में ये 8BER 802 लोग कोरिड और से 9 गूना बढ़ा है चंदयान 2 ने पहली बार चंदमा पर सोडियम की परचूरता का पता लगए है चंदयान 2 जो भेजा गया था 22 dai 2019 में जिसमें रोवर प्रज्यान था और लेंडर विक्रम था तो जो लेंडर था ये साफ्ट लेंडिंग नहीं कर पाया था जिसके कारण ये मिसन लगभग 5% फेल हो गया था बाकि 95% कम्प्लेट था तो इसने वहां से जनकारी भेजी है सोडियम की चंदमा पे सोडियम का पता पोडिशा में सुभंकर इभा फीफा अंडर 17 महिला विसकप पोडिशा में होगा सुभंकर इभा नेच्ट है चार बागबानी एस्टेट इस्थापित किया है पंजाब ने इंपॉड़न है चार जिलो में चार बागबानी इस्टेट इस्थापित किया है पंजाब ने मु और सरसेष्ट महिला खिलाडे का पुरुसकार दिया गया है इसमें हर्सिका राम चंदन को जो 36 में राष्ट खेल जो गुजरात में सूरत में हुए हैं इसमें सरसेष्ट महिला खिलाडे का पुरुसकार हर्सिका राम चंदन को दिया गया सरुसिष्ट पुरुस खिलाड़े का किताब साजन प्रकास को दिया गया सैतिस्मा कहा होगा कुजरात में होगा नेक्स्ट है अगला कोस्चन है पहली सौर वैदसाला कुवाफू वन लांच किये चीन ने पहली सौर बेस साला कुवाफू वर लांच की है चीन ने तियानवेन फर्स्ट चीन का मंगल मिसन है तियांगों चीन का इस पेस इस्टेसन है कृतीम आर्किटिक भीणिया बनाया है चीन ने भारत भी अपना जो है सौर मिसन करेगा दोहेर तेज तक उसका नाम होगा आदित से अलवन भारत दोहेर तेज तक आदित अलवन की नाम से अपना पहला सौर मिसन करेगा इसमें सौर का अध्धन होगा और नासा का जो सौर मिसन है उसका नाम है पारकर प्रोप पारकर प्रोप नासा का सौर मिसन है एक अभ्यास चल ला है प्रस्थान इसको कर रही है भारत बहरत का पहला और भारत का पहला टोगांग सेलक्षन लेजर भी खोला गया था तमिलाडू में बदलब जो भी प्राड़ी लुप्त हो रहे हैं उनके सेलक्षन में ऐसा किया जाय रहा है नेक्स्ट है अंतरिक्ष में फिल्म सुटिंग करने वाले पहले हीरो बन गया है नोजनरी देश को इंदोर में मनाया जाएगा राश्टपती मुर्म ने सुपर कंप्यूटर सुविधा परम कामरूप का अधवर्टन किया है आयटी गोहाटी में नेक्स्ट है इराक के नए राश्टपती बने है अब्दूल लतीफ रासित अब्दूल लतीफ रासित ये इराक के नए प्रेसिडंट बने है बेटियां बने कुसल आयोजन किया है इस जो राश्टी कारकरम है बेटियां बने कुसल इसका आयोजन किया इसमृत इरानी ने 10 अक्टूबर को मनाते हैं इसकी जहनती पर हमारे पूर्व राश्ट पती ग्यारवे राश्ट पती डाक्टर एपीजी अब्दूल कलाम की जहनती पर 15 अक्टूबर को मनाते हैं 26 दिवस पुरी दुनिया मना जाता है बैस्विक भुख सुचकांग में भारत 107 में इस्थान पर है पर्यावराम सुचकांग में भारत 118 में इस्थान पर है प्रस फ्रीडम में भारत 150 में इस्थान पर है सांती सुचकांग में भारत 136 में इस्थान पर है सांती सुचकांग में भारत 136 में इस्थान पर है हे स् uğănः का सब्सक्राइब एक सो ये सु अ इसके पाइले एकसमें इस अ पर एक सब्सक्राइब द्स पहले स्थान पर है आइस लेंड तो यह आपको याद होना चाहिए HDI में भारत 132 में इस्थान पर है HDI में भारत 132 में इस्थान पर है और सांत सुचकांग में 136 में इस्थान पर है मतलब 36 काकड़ा भारत किसी साथ में नहीं और प्रस सुचकांग में भारत 150 में इस्थान पर है और भुकमरी में भारत कौन से स्थान पर है भुक्क्मरी में भारत 107 वे स्थान पर है HDI में 132 वे स्थान पर है UK3 में भारत 116 वे स्थान पर है नेक्ष देखते हैं World Green City Award 2022 जीता है है जादराबाद ने Public Affairs Index 2022 में टाप पर है बड़े राज्यों में हरियाना और छोटे राज्यों में बात करें तो सिक्कम टाप है पब्लिक अफेर्स इंडेक्स हुजर 22 में टाप के कोई ने हरियाना नेक्स्ट है भारत के पहले सस्पेंसन ब्रिज जो तारों से बनता है ये केशना नदी पे बनना है ये भारत का पहला बनना है दुनिया का ये दूसरा हो जाएगा ये तेलंगाना और आंधर प्रिज जो जोड़ने वाली किशना नदी पर ये बनना है भारत का पहला सस्पेंसन बिज इंपोर्टन है नेक्स्ट है महिला एसिया क्रिकेट कप 2022 जीता है भारत ने महिला एसिया क्रिकेट कप 2022 जीता है भारत ने जबकि पुरुस एसिया कब 2022 जीता है स्री लंका ने और महिला एसिया हाकी कब जीता है दच्छी कोरिया ने पुरुस एसिया हाकी कब जीता है 2022 दच्छी कोरिया ने और महिला एसिया हाकी कब जीता है जापान ने इसमें भारत को कास मिला है दोनों में male female में हाकी की male female में भारक तो कास मिला है तो ये question important है महिला Asia cricket cup 2022 जीता है भारत ने next है लगबग भारत 7 बार जीत चुका है 8 बार प्रतियोगता हुई 7 बारत भारत ने जीता है next है Interpol की 90 वी महासभा की मेजबानी दिल्ली में होगी Interpol Interpol की 90 वी महासभा की मेजबानी दिल्ली में हुई है Interpol का मुख्याले लियोन फ्रांस में यहां से पहला बैस्विक पुलिस मेटावर्स लांच किया गया है यहां से पहला बैस्विक पुलिस मेटावर्स लांच किया गया है इससे Interpol की पुलिस और भारत की तो पुलिस मिल के काम कर सकती है । भारत के पहले इल्मोनियाउंढ का उधिजिभाटन कियाckt रेल मंत्री अश्वॅञ बैस्टब ठेक बोड़ालन कोशन है। पर्माणू अभ्यास प्रमाणू युद्धाब्याथ इस टीड फास्ट नौन इस इसका नाम नाटो ने किया है। नाटो ने किया है। नाटो के द्वारा कई तवमाद उभहस्ट नून Nato ने इस थापना 1949 में हुथी, Brussels Belgium Headquarter है 30 देश है इसमें James Stolenberg इसके अद्देक्ष है Next देखते हैं अगला question है Student के प्रधान मंत्री बने है उल्फ क्रिश्टर्सन Student के प्रधान मंत्री बने है उल्फ क्रिश्टर्सन गर्वती महिलाओं पर पुनर बिवा प्रतिबन हटाया है जापान ने गर्वती महिलाओं पर पुनर बिवा प्रतिबन हटा लिया है Next है T20 बिस्टकप में डेबू करने वाले सबसे युवा खिलाडी बन गए है आयान खान UAE के रहने वाले है T20 बिस्टकप में डेबू करने वाले पहले खिलाडी है बुकर पुरुषकार दे दिया है important question है बुकर पुरुषकार 2022 दिया गया है सेहान करोडा तिलका जो कि स्री लंका के है बुकर पुरुषकार किसे दिया गया है सेहान करोडा तिलका को दिया गया है सेहान करोडा तिलका को दिया गया है बुकर पुरुषकार स्री लंका के है कौन सा उपन्यास है दस सेबन मून साफ माली अलमेडा सिहान करोणा तिल्की की उपन्यास है दस सेबन मून साफ माली अलमेडा को बुकर पुरुषकार दिया गया है और अंतराश्टी भुकर पुरुषकार की बात कर लें तो टाम अफ सेंड को दिया गया है गिताँजली सिली ने इसको लिखा था दुनिया में मचली का तीसरा सबसे बड़ा उतपादक देश है भारत और पहला बात करें उतपादक देश चीन है अगर भारत में मचली का सबसे बड़ा उतपादक राज की बात कर लें तो वो आंध प्रदेश है देर प्रशिम बंगाल है बैस्विक मचली उतपादन में भारत की हिसेदारी 7.96% है नेक्ट है वन वेव वन वेव जो की यूके के 36 उपग्रों को लांच करेगा कौन इसरो इसरो जी एसलबी मार्ग थिरी के दुआरा 36 उपग्रों को वन वेव के 36 उपग्रों को लांच करेगा ये यूके काई कहां से आंध्र प्रदेश के सिरी हरिकोटा से J.S.L.B. माक्थिरी इसी से ही चंध्यान टू लांच किया गया था एसिया के सबसे बड़े कंप्रेश्ट बायो गैस प्लांट का उधगाटन किया है हरदीव सिंगपूरी केंदरी मंत्री है कहां से किया है पंजाब के संगरूर से पंजाब के संगरूर से एसिया के सबसे बड़े कंप्रेश्ट बायो गैस प्लांट का उधगाटन किया है केंदरी और पटॉलियम मंत्री हरदीव सिंग पूरी ने किया है Next है बायसுविए युवा जलवाइ शिकर सेम्हेलन होगा बांगलादेश में Next है 22 ब्लाक्चें सिकर सेम्हेलन दुबई में हुआ दुबई UA में हुआ 22 बिस ब्लाक्चें सिकड सेम्हेलन दुबई UA में हुआ बैलोन ڈ और पुरुशकार 2022 जीता है मेल में बात कर लें तो करीम बिन जिमा ये फ्रांस के हैं इन्होंने पहली बार बैलोन डी और पुरुसकार दिया गया था अभी तक बैलोन डी और पुरुसकार या तो रोनार्लो जीते थे या तो लियोन में से जीते थे पहली बार ऐसा हुआ है कि करीम बिंजेमा जो कि फ्रांस के इनोंने जीता है बैलोन डी और पुरुषकार ये फुटबाल में जो अच्छा प्रतसम करतन को दिया गया है महिलाओं में दिया गया है एलेक्सिया पुटेलस को एलेक्सिया पुटेलस जो कि इस्पैन की इनको दिया गया है इंपॉटन है करीम बिंजेमा फ्रांस के हैं इने बैलोन डी और पुरुषकार दिया गया है नेक्स्ट है बारवान डिफेंस एक्सपो दोज़र बाइस गांधी नगर में हुआ है थीमती पाथ टू प्राइड एक देश एक कम कीमत पर गुलत पूण फसल पोसक तत्थ देना है एक देश एक उरुबरा की ज़ना मोधी ने स्टार्ट किए कहां मोधी ने इसका अध़चल किया है किसान सम्मान संबेल नंहीं से एक देश एक URBAK योजिना भी मोधिन ağinosstart किया है और प्रधानमंतरी भारती जन अरभबा की योजिनभी ही मोधिन हीं से start के एक देश की सबसे बड़ी fixed line सेवा प्रदाता कंपनी बन गई है Reliance Geo देश की सबसे बड़ी Fixed Alliance से वाप प्रदाता कंपनी बन गई है Reliance Geo इसमें BSN को पीछे कर दिया है नेक्स्ट है ओकला Speed Test के अनुसार Mobile Internet Speed Test के मामले में भारत 108 स्थान पर है नार्वे पहले स्थान पर है नेक्स्ट है Fixed Broadband के मामले में भारत 79 स्थान पर है पहले स्थान पर चिली है नेक्स्ट है दुरुगावती Tiger Reserve कहां बनेगा Tiger Reserve मध प्रदीस में यह पनना Tiger Reserve का ही सब पार्ड है दुरुगावती Tiger अगर bizarव बरने गा क्योंकर अइस ने कुनो नेसनल पार्क आप जांते मुद्द प्रदेस में हैं जब नामिई यह से आठ चीते लाये गये तो तो आहां रखेंगे मद्द प्रदेस के कुनु नेशनल पार्क में Next question है भारत पाक सीमा के पास दीसा एरबेस बनना है दीसा एरबेस ये कहां पर बनना है ये बनास कांठा जिले जो की गुजरात में है वहां पर बनना है दीसा एरबेस भारत पाक सीमा की 130 किलोमेटर के दाइरे में है ये दीसा एरबेस ये मोदी ने गुजरात में इसका उध् सक्रति उसो है, सारंग महसो यह मना जाता है कुरिया गड़लाज में next है, हुन्रूर रिपोर्ट के अनुसार भारत के सबसे उदार बेखती है, सिव नाधर S.E.L. के हैड है S.E.L. के हैड है सिव नाधर, यह भारत के सबसे उदार बेखती है, next है a confused mind story book लिखी है साहिल सेट ने a confused mind story book लिखी है साहिल सेट आई-एफ से दिखारी है next है अगनी prime missile की testing की गई है ओडिसा से ये 1000 से 2000 km की range है ये अगनी first का update version है अगनी prime missile ये प्रमाडू छंता से लायस है DRD उने उसका अज़टन किया है testing की है मतलब ओडिसा से और 1958 में DRD की स्थापना हुई दिल्ली में headquarter है समीर वी कामत इसके head है DRD के next है अगला question है Tiger Trump Tiger Trump जो युद्धाब्यास है जो अमेरिका और भारत के बीच में होता है विसाखा पटनम में अभी हुआ है Tiger Trump युद्धाब्यास भारत और अमेरिका के बीच में विसाखा पटनम में हुआ है Tiger Trump और भारत अमेरिका के बीच में क्या क्या होता है ब्रजिप्रहार युद्धाब्यास होता है एक युद्ध्य भैस नामक युद्ध्य भैस होता है बारत अमेरिकाओ के बीट में नेश्ट है चवदुमा विश्व इसपाइस कांग्रेस महराष्टरा में होगा नेश्ट है ट्रीज बियांड फॉरिस्ट trees beyond forest कारेकरन कहा start किया है असाम में start किया है नाम सही clear है दिवाली पर school में आउकास दिया जाएगा 2023 से नियुवाक में यहाँ पर maximum भरती रहते हैं दिवाली पर आउकास दिया जाएगा 2023 से start होगा नियुवाक में नेच्ट है 15,66,000 दिये जल कर रिकार्ड बन गया अयोध्या में अयोध्या में 15,66,000 दिये जले हैं अभी नये रिकार्ड बना योध्या में इसके पहले 11,71,11,71,000 दिये जले थे उज्यन के महाकाल मंदिर में नेक्ट देखते हैं सितरंग चक्रवाती तुफान सितरंग चक्रवाती तुफान बंगाल की खाड़ी में आया है important है सितरंग चक्रवाती तुफान इसका नाम दिया है थाइलेंड ने थाइलेंड ने सितरंग चक्रवाती तुफान को नाम दिया है यह बंगाल की खाड़ी में आएगा यह FATF की black list में सामिल किया गया है मियामार को मियामार को हाल ही में सामिल किया गया है black list में 3 देश हैं मियामार, उत्तरकोरिय, इरान gray list से पाकिस्तान को बाहर कर दिया गया था और FATF की स्थापना 1989 में हुई थी पेरिज में headquarter है next है ہو-कुगी हार महोसो कुखुर तीहार महोसो नेप zrob है कुखुर जो है कुथे पुझा की जाती है तो यह नेपाल का महोसो है इस सी तरही तिहार महोसो मतलब बेपरिज़े सी नेपाल का महोसो है करनाटक वी एसी prevention अनों सूचित आत्यक है आरक्षण 15% से बढ़ा के 17% कर दिया गया है, SC का आरक्षण 3% से बढ़ा के 7% कर दिया गया है और नई सिच्छानीत लगू करने वाला पहला राज भी करनाटक बना था और इसने ट्रांस जेंटरों को पुलिस में 1% आरक्षण दिया है और इसने जो इसपोल्ड के परसन होते हैं उनको सरकारी नवकरियों में 2% आरक्षण दिने वाला पहला राज करनाटक बना है केरल सरकार ने बच्चों के खिलाब साइबर अपरात को रोकने के लिए कुझ एप लांच किया है और लकी बिल आप भी केरल सरकार ने लागो किया था जेथी चौरी को रोकने के लिए next है अमेरिकी मुद्रा पर छपने वाली पहली ACI अमेरिकी बनी है एना में बॉंग एना में बॉंग एना में बॉंग अमेरिकी मुद्रा पर छपने वाली पहली ACI अमेरिकी बनी है एना में बॉंग next है honesty shop honesty shop जो खुला जाएगा एर्ना कुलम के school में खुला जाएगा कच्छा बारत तक के जो school हैं वहाँ पे एक दुकान खुली जाएगी जिसमें से दुकान दार नहीं हुगा आपको पैसे रखके समान ले जाना है honesty check करने के लिए honesty shop खुला जाएगा एर्ना कुलम के रहल में खुला जाएगा next है सखारो freedom prize ये किसको दिया गया है European Union देता है सखारो freedom prize दिया गया है यूक्रियन के लोगों को next है UNSC की आतंगवाद बिरोधी बैठक का आवजिन भारत के दो सहरों में किया जाएगा मुंबई और दिल्ली में इंपॉड़न है UN समयक्त राष्ट की स्रुक्ष्चा सेक्योर्टी काउंसलिंग की आतंगवाद बिरोधी बैठक का आवजिन मुंबई दिल्ली में होगा theme है इसकी tracking the use of new and emerging technology for terrorist purpose तो ये theme है ये मुंबई और दिल्ली में आज इसका किया जाएगा UN से की आतंगवाद बिरोधी बैठक गई है next है UN में भारत के स्थाई प्रदनेदी है रुचका कमबोज next है मैं भी सुभास अभियान को शुरू किया है लद्दा के सांसद जाम्यांग सेरिंग नामगयाल जाम्यांग सेरिंग नामगयाल लद्दा के सांसद है इन्होंने मैं भी सुभास अभियान शुरू किया है तेज जनवरी को मनाते हैं पराकरम दिवस next है संब्रद योजना संपत्तिकर माफी योजना है उसको कहते हैं संध्वरदिकर कि दिल्ली के उपराजपालने इसको स्टार्ट किया है इस समय उपराजपालने है डिल्ली के बीना गुमार सकसेना नेक्ट है भारत में टाटा के द्वारा पहली बार C-295 ट्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट एरफोर्स के लिए बनाया जाएगा कहां पे गुजरात के बढ़ो दरा में गुजरात के बड़ोधरा में टाटा द्वारा पहली बार C295-295 ड्रांसपोर्ट एरक्राफ्ट बनाये जाएगा बड़ोधरा में महिलाओं के अन्गूल परिटक कहां होगा? कहां स्टार्ट किया गया है पहल केरल में महिलाओं के अनकूल परेटन एक अभियान है जहाँ पर जो महिला आघेंगे तो वहाँ पर महिलाओं का स्टाफ होना चाहिए तो इस तरह इक महिलाओं को सुधा का ध्याहर नगते हुए किरल ने स्टार्ट किया है नेश्ट है अकास फार लाइफ अकास फार लाइफ एक अंतरिष सम्मेलन कहा होगा नेच्ट है कॉब 27 UN की 27 में जलवाई परीवर्तन बैठक 2022 कहा होगा मिस्र में होगा कॉब 27 मिस्र में होगा कॉब 21 ग्लासको स्कॉर्टलैंड में हुआ था और कॉब 28 UAE में होगा UN की वायू परिवहन समीत की अधिक्ष बने हैं सेफाली जुनेजा सरस फूड फेस्टिबल 2022 कहा होगा नई दिलने में होगा तो दोस्तों ये रहा पूरा अक्टूबर 2022 का करेंट अफेर्स आज की वीडियो में बस इतना ही धन्यवाद